हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ यास्मीन और मेरे साथ है दर्शिका। स्वागत है आपका Inside News में। दोस्तों, Asim Riaz को बिग बॉस के घर में जितना प्यार मिल रहा है और घर घर से बाहर भी उन्हें जितना प्यार मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर Asim Riaz का ही प्यार घर में आने वाला है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Himanshi Khurana की। Himanshi Khurana की काफ़ी टाइम से खबरें आ रही हैं कि दर्शिका की वो घर में एंट्री लेने वाली हैं, जो कि आसिम काफ़ी एक्साइटेड है। कुछ वक्त पहले शेफाली जरीवाला के हस्बैंड आए थे पराग त्यागी, वो आकर घर में मैसेज देकर गए कि आस हिमांशी उनके लिए वेट कर रही हैं। अब तो हिमांशी खुद ही बिग बॉस के घर में आ रही हैं। अब यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा केमिस्ट्री दिखाई देने वाली है इनकी।
हाँ, जैसे अभी घर में वाइल्ड कार्ड्स बन के ये लोग आ रहे हैं, इनकी फैमिली और फ्रेंड्स आ रहे हैं इस बार घर में, तो हिमांशी आई हैं आसिम को सपोर्ट करने के लिए। और जो इनका रिलेशन है, पहले तो ये था कि ये मतलब मुझे पहले इनके इन्हें देख के इन्हें देख के गाना याद आता था कि दो दिल मिल रहे हैं चुपके चुपके।
वन साइडेड था,
अब मुझे ऐसा लगता है कि हिमांशी जब घर में एंट्री की उन्होंने, तो अब वो कहेंगे खुल्लम खुल्ला प्यार करेंगे हम दोनों। तो क्योंकि अब वो जिस तरीके से घर में उन्होंने एंट्री ली तो एकदम ही आसिम देख के एकदम शॉक्ड हो जाते हैं कि ये कौन आ गया। उसके बाद उन उनके खुशी का तो ठिकाना ही नहीं, मतलब उनके पैर ज़मीन पे ही नहीं है। आ, जैसे हिमांशी घर में आती हैं उनको हक करके वो काफ़ी देर तक बातें करने लगते हैं, मतलब उन्हें छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। और जिस तरीके से इनकी बॉन्डिंग थी पहले, तो सिर्फ ये था कि आसिम कहीं ना कहीं से मतलब उन्हें लाइक करते थे, धीरे धीरे उन्होंने उन्हें Propose भी किया, लेकिन एज अ फ्रेंड, क्योंकि उनके उन्हें पता था उनका मंगेतर है बाहर और इस वजह से वो अपनी मतलब लिमिट्स में रह रहे थे। और जैसे हिमांशी ने भी बोला था कि मेरा मंगेतर है, मेरी इंगेजमेंट हो चुकी है, तो वो ज़्यादा मतलब हिमांशी भी उनके क्लोज नहीं जाती थी। यहाँ तक कि लास्ट में जा मतलब जब वो निकलने वाली थी घर से, क्योंकि उन्हें पता था कि आसिम और मतलब आसिम को ये लग रहा था कि हिमांशी या शेफाली चले जाएंगे दोनों में से, तो उन्होंने जितनी भी अपने मन की बातें थी वो सारी हिमांशी को बोल, हाँ सारी सारी चीज़ें हिमांशी को बोल दी थी उन्होंने।
एक्सप्रेस कर दिया था।
तो उस टाइम पे मतलब आ, उन्होंने जाते जाते उन्हें बता दिया था कि कहीं ना कहीं मैं तुमसे प्यार करता हूँ, उन्होंने Propose कर दिया था। लेकिन
इवन उन्होंने ये भी कहा था कि मैं वेट करूंगा हमेशा तुम्हारे लिए।
हाँ, उसके बाद जब वो घर के अंदर आती है तो आसिम कहते हैं मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि हम घर में दोबारा मिलेंगे, और काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं वहाँ। मतलब मुझे ऐसा लगा कि जो अभी प्रोमो आया उसमें यही देखने को मिल रहा है कि आसिम हर जगह हाथ पकड़ के हिमांशी को कभी स्मोकिंग रूम के बगल, हाँ पप्पियाँ झप्पियाँ तो चल ही रही हैं, लेकिन आ, ब, मतलब स्मोकिंग रूम के बगल में जाके वहाँ पे उनसे बोलते हैं कि तुम्हें कभी ऐसा फील हुआ, सारी चीज़ें पूछते हैं।
पप्पियां छप्पियां चल रही है इनकी।
उसके बाद वो नेशनल टेलीविज़न पे उन्हें Propose कर देते हैं, यहाँ तक कि सिर्फ यही नहीं बल्कि शादी के लिए। और वहीं अभी सोशल मीडिया पे जब जैसे उन्होंने मतलब Propose किया उन्हें, तो सोशल मीडिया पे एक फ़ोटो वायरल हो रही है जिसमें आसिम दूल्हे के लिबास में है और हिमांशी जो है दुल्हन बनी हुई है, और वहीं जो rashmi desai हैं वो उन्हें आशीर्वाद देती हुई दिख रही हैं। तो मतलब कहीं ना कहीं ऐसा है कि अब उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया है Himanshi ने भी, और दोनों की जो जोड़ी है काफ़ी अच्छी लग रही है, क्योंकि इस बार घर में वो दोनों मिलकर लड़ने वाले हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे फैंस उन्हें देखना चाहते थे, काफ़ी एक्साइटेड थे फैंस उन्हें देखने के लिए, और काफ़ी टाइम से लोग वेट कर रहे थे। जैसे उन्हें पहले देखा जाता था जिनकी बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी, बहुत क्यूट से लगते थे ये दोनों, लेकिन वो चीज़ें सामने नहीं आ रही थी। और अब लेकिन जैसे वो घर में आ गई हैं तो अब वो सारी चीज़ें जो फैंस मिस कर रहे थे वो सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं।
लेकिन दर्शिका यहाँ पर एक चीज़ और है, वो कि ये कि अभी आसिम और रश्मि काफ़ी ज़्यादा एक साथ नज़र आ रहे थे और तो Himanshi अब घर में आ रही हैं तो अब वो तो रश्मि का ऑब्वियसली साथ तो छोड़ेंगे क्योंकि ज़्यादा टाइम उन्हें Himanshi के साथ स्पेंड करना है।
नहीं, इस घर में दोस्त तो बदलते रहते हैं और जैसे सबकी इक्वेशन चेंज होती रहती है। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब आ, मतलब Himanshi ने जो बाहर से देखा होगा तो यही है कि अब जो rashmi desai हैं वो कहीं ना कहीं आसिम के लिए अच्छा ही सोचती हैं। उनके लिए अब घर में कोई नहीं है तो वो आसिम का बहुत सपोर्ट करती हैं और साथ भी खड़ी।
लेकिन Himanshi यहाँ पर रश्मि को पसंद नहीं करती हैं।
हाँ, नहीं करती हैं पसंद, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अब आसिम के लिए उन्हें सब पसंद है। जब वो मुझे ये भी लग रहा है कि शायद इस बार वो शहनाज से भी बात कर लें, और उन जैसे आसिम और शहनाज की भी काफ़ी अच्छी बातचीत होती है अब, तो मुझे ऐसा लगता है कि अब वो मतलब गेम खेलने आ रही है तो गेम के पर्पज़ से आ रही है, तो गेम के लिए किसी को भी एक्सेप्ट कर लेंगी। और मुझे ऐसा लगता है कि आ, मतलब रश्मि से उनकी नहीं बनती, लेकिन आसिम के लिए वो उन्हें मतलब झेल जाएंगी।
तो क्या लगता है यहाँ पर Himanshi जो है वो एक रेजोल्यूशन लेकर आ रही है, जैसे नए साल में रेजोल्यूशन लेते हैं लोग, वैसे यहाँ पे Himanshi भी रेजोल्यूशन ले रही है कि मुझे पुराने रिश्ते सही करने हैं, किसके साथ रिश्ते बनाने हैं, किससे बिगाड़ने हैं, सब यहाँ पर सोच के आ रही हैं।
नहीं, उन्होंने इस साल में एक अ, सबसे खास रिश्ता बनाया, वो भी आसिम के साथ, और वो आसिम के साथ सारी चीज़ें मुझे लगता है एक्सेप्ट करेंगी और वो गेम के लिए आ रही हैं। और जाहिर सी बात है गेम अ, मतलब दो हफ्ते तीन हफ्ते बचे हुए हैं इस गेम को, तो वो जितना हो सकता है वो आसिम को सपोर्ट करेंगे, उन्हें वीक करके नहीं जाएंगे। क्योंकि अगर Himanshi सिर्फ चार दिन के लिए घर में आ रही हैं और उनके दोस्त जो हैं जैसे शहनाज हैं और रश्मि हैं, वो घर के अंदर काफ़ी टाइम, मतलब मुझे ऐसा लगता है फिनाले तक जाएंगे तो वो उनके साथ रहने वाले हैं। तो मुझे नहीं लगता कि Himanshi कुछ ख़राब करके जाने वाली है। यहाँ तक कि मुझे ऐसा लगता है कि वो घर में आके sidharth shukla से भी उनकी ठीक ठाक बात होती थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो कहीं ना कहीं सबसे दोस्ती करा के जाएंगे कि आसिम का गेम स्ट्रांग हो और वो विनर बन जाए।
बिल्कुल, तो दोस्तों जैसे एक अभी पूरे घर में पूरे सारे सारे घर वाले एक तरफ है और एक तरफ Asim Riaz हैं जो कि उनके ऊपर प्यार का इतना बुखार चढ़ा हुआ है। अब Himanshi भी आ रही हैं तो उनका प्यार का बुखार तो अब और ज़्यादा लेवल बढ़ चुका होगा इस चीज़ का। अब देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा ये चीज़ कि Himanshi आने के बाद उनका प्रपोजल एक्सेप्ट करती हैं कि नहीं, क्योंकि अभी तक प्रोमो जो हमने देखा है उसमें Himanshi एक्सेप्ट करती हुए नहीं दिख रही हैं, अभी तक सिर्फ Asim Riaz ने उन्हें Propose किया है। तो ये भी काफ़ी एक बड़ा सवाल है कि Himanshi उन्हें पूरे नेशनल टेलीविज़न पे इस चीज़ को एक्सेप्ट करती हैं या नहीं।
वैसे आप इन दोनों की जोड़ी को एक बार फिर से बिग बॉस में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बिग बॉस से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए Inside News के साथ।